जय हिंद दोस्तों, ताइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं class 10th math प्रश्नावली, आपका जो प्रथम प्रश्नावली है वास्तविक संख्या, इसका मोस्ट vvi objective question जो 2025 के लिए आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास है। तो ये जितना भी क्वेश्चन है पूरा कंप्लीट टाइप है इसमें, यानी कि आपका जो चैप्टर है वास्तविक संख्या है, इसमें जितना भी आपका Objective बनता है, जितना भी टाइप है, वो सारा टाइप का क्वेश्चन लेकर आ गए हैं। ये Objective अगर एक बार कर लेते हैं तो समझिए आप एक भी Objective question पहला चैप्टर से नहीं छोड़िएगा, ठीक है। तो आज हम आपको वास्तविक संख्याएं का जितना भी Objective question है पूरा कंप्लीट बताने वाले हैं, ठीक ना। चलिए तो आइए मेरे साथ जुड़ जाइए एकदम मस्ती के साथ। गणित नहीं आता है, समझ में नहीं आ रहा है, अगर आप सीखना चाहते हैं मेरे साथ आइए, गणित सिखाएंगे देसी अंदाज में, ठीक है, और ऐसा सिखा देंगे कि डायरेक्ट दिमाग में छप ही जाएगा, ठीक है। तो चलिए एकदम मुस्कुराते हुए रहिए, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। जैसा कि आप देख रहे हैं आपके सामने है गणित, क्या है गणित जो है आपका है वास्तविक संख्या है, क्या है वास्तविक संख्या है, और ये आपका है कक्षा 10 का। जैसा कि आप जानते हैं अगर आप 2025 में एग्जाम देने वाले हैं तो आपको पता है चैप्टर वाइज आपको Objective question बनाना बहुत ही जरूरी है। और ये चैप्टर वाइज अगर Objective बना लेते हैं तो समझिए आप 50 में 50 Objective करके आइएगा, 49 और 50 के बीच में रहेगा, क्लियर ना। तो आइए आराम से, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। गणित में 100 में 100 करना है, क्या करना है, 100 में 100 करना है, ठीक है। आ जाइए, तो देखिए पहला जो आपका है इसको हम कहते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न, यानी कि Objective टाइप का क्वेश्चन जितना भी है वो सारा क्वेश्चन पूरा कॉन्सेप्ट के साथ करवाएंगे, ऐसा नहीं कि सिर्फ क्वेश्चन आंसर करवाएंगे, ठीक है। पूरा कॉन्सेप्ट भी बताएंगे, ए टू जेड चीज आपको कंप्लीट करते चलेंगे क्वेश्चन के साथ साथ, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम आते हैं प्रश्न क्वेश्चन नंबर 1 पर। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 में आपका क्या है, इसमें क्या रहा है कि थ्री माइनस रूट थ्री जो है, है ये कैसी संख्या है। बोर्ड मॉडल क्वेश्चन करा रहे हैं, जो क्वेश्चन बोर्ड मॉडल रहता है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, जो बोर्ड में बार बार पूछा जाता है, वही क्वेश्चन सारा क्वेश्चन है। तो ये सारा क्वेश्चन जरूर कर ले। थ्री माइनस रूट थ्री है, कैसी संख्या है दोस्तों, एक परिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है, एक पूर्णांक संख्या है, इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, आइए सबसे पहले हम बात करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे कि परिमेय और और अपरिमेय संख्या के बारे में, ठीक है। ये परिमेय संख्या क्या है और अपरिमेय संख्या क्या है, क्लियर ना। चलिए तो आ जाइए, सबसे पहले हम समझते हैं परिमेय संख्या। देखिए दोस्तों, अगर जब कभी भी रूट की हम बात करते हैं, अगर रूट में है कहीं भी, तो देखिए जैसे कोई संख्या आप सभी जानते हैं कि अगर कहीं पर 25 लिखा हुआ रहता है तो आप जानते हैं ये 25 का वर्गमूल क्या होता है, 5 होता है। उसी प्रकार से अगर मान लीजिए कहीं पर 36 लिखा हुआ है तो आप जानते हैं 36 का वर्गमूल क्या होता है, 6 होता है। ये सबको पता है।
ये सबको पता है। लेकिन अगर यही हम बात करें कि रूट फाइव का निकालिए तो रूट फाइव का, तो कहिएगा सर रूट फाइव का क्या होगा, दशमलव में जाएगा, तो उससे हमको मतलब है ही नहीं, ठीक है ना, दशमलव से कोई मतलब नहीं है। तो जैसे अगर रूट से निकल रहा है, ध्यान दीजिएगा, जैसे अगर रूट से निकल गया तो ये जो आपका है ये क्या हो गया, परिमेय संख्या। ये क्या हो गया आपका, परिमेय संख्या। समझिएगा चीज को, आराम से समझिए, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। ये आपका हो गया परिमेय संख्या, ये भी आपका परिमेय संख्या है। लेकिन अगर हम यहां पर बात करें तो ये आपका क्या है, ये आपका हो गया अपरिमेय संख्या। ये क्या हो गया, अपरिमेय संख्या। मतलब अगर हम मोटा मोटी एक ही लाइन में कहें तो जो संख्या रूट से पूर्ण रूप से बाहर निकल जाती है वो हमारा परिमेय संख्या हो गया, जो रूट से नहीं निकलता है अपरिमेय संख्या हो गया। सीधी सी फंडा है और एकदम लॉजिक है, ठीक है। आइए तो चलते हैं हम अपने क्वेश्चन पर, क्लियर ना। देखिए सबसे पहले हम समझेंगे, सबसे पहले हम यहां पर समझ लेते हैं कि देखिए थ्री माइनस रूट थ्री है, तो देखिए ये थ्री तो सही है, लेकिन ये जो रूट थ्री है, क्या इस रूट थ्री को हम निकाल सकते हैं? हम रूट थ्री को निकाल सकते हैं? जल्दी से आप लोग बताइए। तो रूट थ्री को हम लोग नहीं निकाल सकते, तो नहीं निकाल सकते हैं तो क्या हो जाएगा, परिमेय या अपरिमेय? तो ये आपका क्या हो जाएगा, अपरिमेय संख्या। क्या हो जाएगा, अपरिमेय संख्या। ऑप्शन नंबर बी में जाइए, आपका ऑप्शन नंबर बी हंड्रेड परसेंट सही होगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, पूरा कंप्लीट क्वेश्चन बताएंगे, ए टू जेड टाइप आपका इसी में कंप्लीट हो जाएगा, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, ठीक है, Objective के लिए नहीं घबराना है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में कौन जो है परिमेय संख्या है। तो परिमेय संख्या क्या होता है, जो संख्याएं अगर रूट में है, ध्यान दीजिएगा, पहले ऑप्शन देखिए सब क्या है, रूट में है, ऑप्शन क्या है, रूट में है। तो जैसे कोई संख्या रूट में है, अब पूछ रहा है परिमेय, तो जो संख्या रूट से पूर्ण रूप से बाहर निकल जाता है वो आपका क्या हो जाएगा, वो आपका परिमेय संख्या हो जाएगा। जैसे हम बात करते हैं उनचास बट्टा चौसठ है रूट में, तो उनचास को रूट से हम बाहर निकाल सकते हैं, क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा सात, और चौसठ का क्या होता है, आठ होता है, तो ये आपका निकल गया। इक्यासी निकालिए, इक्यासी का क्या होता है, नौ होता है। इक्यानवे निकलेगा क्या, इक्यानवे निकलेगा क्या, तो नहीं निकलेगा। जल्दी बताइए, इक्यानवे निकलेगा क्या, फटाक से जवाब दीजिए। तो इक्यानवे नहीं निकलेगा, ठीक है। तो इक्यानवे अगर नहीं निकलता है तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका अपरिमेय हो गया, तो ये आप छोड़ दीजिए, ये तो होगा नहीं। इकतीस, इकतीस निकल सकता है, बिल्कुल नहीं निकल सकता है। उनचास, उनचास तो सही है, निकल जाएगा, लेकिन एक सौ एक निकलता है नहीं, एक सौ एक किसका वर्गमूल है, किसी का नहीं है, तो ये आपका नहीं होगा। यानी कि ऑप्शन डी भी गलत है, ऑप्शन सी, ये सब क्या है, अपरिमेय संख्या है, क्योंकि रूट से नहीं निकल रहा है, जो निकलता है वो हमारा परिमेय संख्या होता है। तो आप किसमें जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए में जाएंगे। आप किसमें जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए में जाएंगे। कोई दिक्कत, कोई डाउट बताइए। दो क्वेश्चन बताए हैं, परिमेय और अपरिमेय, कहीं पर दिक्कत, सारा टाइप का क्वेश्चन कराएंगे, ठीक है। पूरा मेरे साथ बने रहिए, कंप्लीट कराएंगे आपको, टेंशन तो बिल्कुल भी लेना ही नहीं है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर है थ्री।
काफी शानदार शानदार क्वेश्चन, इससे ज्यादा जो है ना Objective, ये जो आपका पहला चैप्टर है vastavik sankhya, इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। जितना हम बता देते हैं आप इतना कंप्लीट कर लीजिए, आपका पहला चैप्टर से जितना भी Objective बनता है वो कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर ना? चलिए आइए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में, निम्नलिखित में कौन जो है अपरिमेय है। भाई मेरे एक ही लाइन में याद रखना है, अपरिमेय संख्याएं जो रूट से नहीं निकले पूरा पूरा, ठीक है, पूर्ण रूप से बाहर नहीं निकलता है वो अपरिमेय। छत्तीस निकालेंगे निकलेगा, बिल्कुल निकलेगा। चौसठ निकलेगा, आठ होता है, आठ का वर्गमूल चौसठ, छह का छत्तीस, ठीक, तो ये निकल गया, तो ये आपका क्या हो गया परिमेय। लेकिन आपसे अपरिमेय पूछ रहा है। देखिए एक, एक के बारे में पता है, एक को कोई नहीं रोक सकता है, रूट क्या, यहाँ डबल रूट लग जाएगा तो भी नहीं रोक सकता है, तो एक का तो एक ही हो जाएगा, एक का तो एक ही हो जाएगा बट्टा इक्यासी का क्या होता है नौ होता है, तो बेचारा ये भी निकल गया, ये भी पिंजरा से बाहर है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, रूट थ्री और फाइव, क्या थ्री को हम निकाल सकते हैं? तो थ्री को नहीं निकाल सकते हैं, तो ये भाई साहब तो होगा नहीं। नौ, चलिए ये तो पहले से रूट से बाहर में है तो माइनस में ये हो जाएगा नौ, और यहाँ पर ध्यान दीजिए नीचे आपका क्या हो जाएगा, नीचे आपका हो जाएगा उनचास का क्या होता है सात होता है, तो ये भाई साहब भी निकल गया। कौन नहीं निकला? ऑप्शन नंबर सी में जाइएगा। ऑप्शन नंबर सी क्या है, परिमेय या अपरिमेय? तो अपरिमेय है। क्या है? अपरिमेय है। क्लियर है? क्वेश्चन क्लियर है? चलिए जब क्वेश्चन क्लियर है तो अगला क्वेश्चन देखिए, आराम से समझिए। नहीं समझ में आता है कमेंट कीजिए, क्या नहीं समझ में आ रहा है, कहां पर दिक्कत है। गणित का इलाज करेंगे फ्री में, ठोकेंगे डायरेक्ट दिमाग में, क्योंकि देसी अंदाज में पढ़ने के लिए आए हैं, ठीक है। टाइम नहीं है, शुरुआत कर दीजिए, ठीक है। बैठे रहने से कुछ होने वाला नहीं है। अगर टॉपर का सपना है तो लग जाइए, लगातार मेहनत करते रहिए कंटिन्यू, ठीक है। सारा क्वेश्चन बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है। बताइए अब इससे बाहर हम क्या दें आपको, पूरा कंप्लीट क्वेश्चन लेकर आए हैं। फिर से कह रहा है इनमें से कौन सी संख्याएं अपरिमेय संख्या, कहिएगा सर जी क्या आप परिमेय अपरिमेय अपरिमेय परिमेय क्या लगाए हैं सर? एक दो क्वेश्चन हुआ समझ गए, मानते हैं भाई मेरे आप समझ गए, लेकिन आपके लिए भी जरूरी है। एक दो क्वेश्चन करने से कुछ नहीं होता है। जल्दबाजी में सीखा हुआ चीज आप बहुत जल्द भूल जाइएगा। चीज पर प्रैक्टिस कीजिए, जितना भी क्वेश्चन कर रहे हैं एक क्वेश्चन नहीं लगातार दस क्वेश्चन कीजिए ना, वो चीज आपके दिमाग में जो है ना चिपक जाएगा फेविकॉल के माफिक, ठीक है। तो इस तरह से आपको समझना है। तो यहाँ पर कह रहा है अपरिमेय संख्या कौन है, तो अपरिमेय संख्या क्या हो जाएगा, फिर से जो रूट से पूर्ण रूप से नहीं निकले, नौ निकल जाएगा, नौ का क्या हो जाएगा थ्री, बिल्कुल सही है। बीस का, बीस का नहीं निकलेगा, पच्चीस का, पच्चीस का पांच होता है सर जी, उनचास का, उनचास का सात होता है सर जी। तो कौन नहीं निकल रहा है, तो ऑप्शन बी में आप जाइएगा, जो बीस है ये रूट से बाहर नहीं निकल रहा है, मतलब क्या है, अपरिमेय संख्या है। क्लियर? आ जाइए, आइए ऐसे समझिए गणित, ठीक है, ऐसे समझिएगा तो फिर कभी नहीं भूलिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव है, कह रहा है दो रूट दो, यानी दो रूट दो जो है ये कैसी संख्या है।
तो ये तो साफ साफ स्पष्ट है कि रूट के अंदर दो है। अब ये दो निकलेगा रूट से बाहर? नहीं निकलेगा। तो जो नहीं निकलता है वो क्या होता है? परमेय या अपरमेय। अपरमेय, ठीक है, क्या होता है? अपरमेय संख्या। अभी बहुत सारा क्वेश्चन इस पर कराए हैं। ऑप्शन नंबर बी में जाइएगा, एक अपरमेय संख्या है, कोई दिक्कत इसमें क्या कॉन्सेप्ट बताना, सारा चीज तो वही बता रहे हैं, सेम सेम ऊपर जो बताए हैं। क्लियर? अगला देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, फटाफट से देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स है। कह रहा निम्नलिखित में पाई बट्टा टू क्या है? पाई बट्टा टू कैसी संख्या है? जल्दी बताइए, पाई बट्टा टू कैसी संख्या है? फंसेंगे आप लोग, बिल्कुल फंसेंगे। और देखिए आप लोग जवाब दीजिए, कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप लोगों के लिए खोल दिए हैं, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, क्या होगा, परमेय या अपरमेय? बस दो ही ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन आपको बताना है। जल्दी से बताइए, पाई बट्टा टू, पाई बाई टू जो है ये कैसी संख्या है? जल्दी से बताइए फटाफट, बिल्कुल बिल्कुल बताते रहिए। चलिए, तो शायद आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिए होंगे, अगर नहीं तो देखिए हम बता दें, पाई बट्टा टू जो है ना ये एक अपरिमेय संख्या है, इस चीज को आप लोग याद रखिएगा। क्यों है? क्योंकि देखिए पाई का मान जो है ना बाईस बट्टा सात तो होता है, मानते हैं, क्या होता है, पाई का मान बाईस बट्टा सात होता है, लेकिन जब पाई का वैल्यू हम निकालते हैं ना तो दशमलव के बाद वो संख्या पूर्ण रूप से नहीं रुकता है, जिसके कारण से ये अपरिमेय संख्या, अगर रुक जाता तो सही है, क्योंकि दशमलव के बाद जो है इसके आगे का जो भी संख्या है वो संख्या चेंज होते रहता है, इस कारण से ये अपरिमेय संख्या है, ये आप लोगों को भली भांति पता होगा। क्लियर ना? जब क्लियर है तो अगला क्वेश्चन देखेंगे। याद रखिएगा पाई बट्टा टू कैसी संख्या है, पाई बट्टा टू कैसी संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है, दिमाग में चिपका लीजिए। क्लियर? चिपक गया? चलिए, जब चिपक गया तो पाई बट्टा टू याद रखिएगा, जब हम टेस्ट लेंगे तो फिर आप लोग से पूछेंगे, ठीक है, तभी मत कहिएगा कि सर आप नहीं बताए थे, ठीक। चलिए, आप लोग वैसे भी बहुत होशियार हैं और सारा चीज आप लोग समझते हैं क्या सही है क्या गलत है, ठीक है। कह रहा निम्नलिखित में कौन अभाज्य संख्या है, बताइए। भाज्य संख्या और अभाज्य संख्या ये सब छोटी क्लास वाली चीजें हैं, ठीक है। तीसरा चौथा में आप लोग क्लास थ्री फोर्थ में आप लोग पढ़े होंगे, और कौन नहीं पढ़ता है भाज्य अभाज्य संख्या, ठीक है। देखिए भाज्य संख्या क्या होता है और अभाज्य संख्या क्या होता है, आइए एक नजर डालते हैं। देखिए भाज्य संख्या पर हम पहले चर्चा करेंगे, ठीक है। अब बताइए आप लोग भाज्य संख्या क्या है, फिर बताएंगे अभाज्य संख्या, क्या बताएंगे, अभाज्य संख्या। क्लियर? अभाज्य संख्या पर चर्चा करेंगे, फटाफट से आप लोग बताइए क्या क्या होगा। भाज्य संख्या क्या है, अभाज्य संख्या क्या है। देखिए दोस्तों बता दें, भाज्य संख्या वैसी संख्या को कहते हैं जिसमें दो या दो से अधिक संख्या से भाग लग जाए। एक ही लाइन में समझिएगा, समझिए चीज को हम क्या बोल रहे हैं। भाज्य संख्या वैसी संख्या है जिसमें दो या दो से अधिक संख्या से भाग लगे। फॉर एग्जाम्पल हम समझाते हैं आपको, समझिएगा। चलिए कहेगा सर कैसे, आप क्या बोल रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है, तो समझ में नहीं आ रहा है तो एग्जाम्पल बता देंगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए जैसे मान लीजिए ये क्या है आपका चार, अब चार में देखिए क्या क्या होगा। चार में एक से भी भाग लगेगा, दो से भी भाग लगेगा और चार से भी भाग लगेगा। लगेगा या नहीं लगेगा जल्दी से बताइए, लगेगा? क्लियर। तो हम क्या बताए हैं, जिस संख्या में दो या दो से अधिक संख्या से भाग लग जाए या जिसका गुणनखंड दो से अधिक हो, सीधी सी बात है, दो से अधिक हो तो वो संख्या क्या है आपका, भाज्य संख्या है। चलिए अब अगला है आपका अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या क्या है, तो वैसी संख्या जिसमें जिसमें एक और केवल स्वयं यानी खुद से भाग लगे, वैसी संख्या को क्या कहते हैं, भाज्य संख्या। क्या बोल रहे हैं समझिएगा, वैसी संख्या जिसमें देखिए खुद से तो सारा संख्या कट जाता है, आपको पता है, कोई भी संख्या हो, दुनिया की कोई भी संख्या हो, वो खुद से कटेगा और एक से कटेगा, ये बात तो क्लियर है। तो जिस संख्या का केवल केवल दो ही गुणनखंड हो, एक तो खुद वो संख्या होना चाहिए और एक, ठीक है, तो वो आपका क्या होगा, अभाज्य संख्या। जैसे एग्जांपल लेते हैं थ्री, तो थ्री में आप क्या करेंगे, एक से भाग देंगे या तीन से, इसके अलावा कोई और संख्या है जो तीन को पूरा पूरा काट देगा? अगर है आपके पास तो बताइए, हम लिखते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर देखिए सेवन, सेवन में अगर भाग दीजिएगा तो एक से लगेगा या तो खुद सेवन से लगेगा, समझ रहे चीज को। तो ये आपका क्या हो गया, अभाज्य संख्या हो गया। तो अब आते हैं हम अपने क्वेश्चन पर, क्लियर। कह रहा निम्नलिखित में कौन अभाज्य संख्या है, तो यहां पर अगर हम देखें तो ये आपका आठ जो है, ये आठ में देखिए, आठ में जो है एक से भी लगेगा, दो से भी लगेगा, चार से भी लगेगा, आठ से भी लगेगा, इसमें भाग लगेगा। ये टोटल इतनी संख्याएं हैं जो आठ को पूरा पूरा काट देगा। तो दो से अधिक संख्याएं हैं तो ये भाज्य संख्या है, ठीक। नौ में तो नौ भी देख लीजिए, नौ में एक से लगेगा, तीन से लगेगा, नौ से लगेगा, ये सारा संख्याएं हैं। तो ये भी आपका क्या है, भाज्य संख्याएं हैं। ग्यारह में तो ग्यारह में एक से लगेगा, ग्यारह से लगेगा। और कोई संख्या है जल्दी से बताइए, और कोई संख्या है जो ग्यारह को काट दे पूरा पूरा? नहीं कटेगा सर जी, तो नहीं कटेगा, केवल दो ही गुणनखंड किसमें आ रहा है, ध्यान से देखिए किसमें आ रहा है, अभाज्य संख्याएं में। तो मतलब ग्यारह आपका क्या है, अभाज्य संख्या है। तो आप किसके साथ जाइएगा, आप किसके साथ जाइएगा जल्दी बताइए।
चलिए आप किसके साथ जाइएगा? अभाज्य संख्या के साथ, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। हालांकि आप पंद्रह को भी चेक कर सकते हैं, पंद्रह में आप देख रहे हैं इसका एक हो जाएगा, तीन हो जाएगा, पांच हो जाएगा और ये बेचारा पंद्रह एक खुद हो जाएगा। हो गया क्लियर? जो डाउट था वो क्लियर हुआ या नहीं? कमेंट में जल्दी हाँ या ना का जवाब दीजिए फटाफट। गणित सीखने के लिए आए हैं, कोई मजाक नहीं चल रहा है, ठीक है? ये कोई जादू का खेल नहीं है, ठीक ना? लेकिन हम जादू के अंदाज में ही बताएंगे। क्लियर? आइए अगला क्वेश्चन समझते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से, क्वेश्चन नंबर एट है। क्वेश्चन नंबर एट में क्या कह रहा है? कह रहा है चौदह सौ चालीस में दो का अधिकतम घात क्या होगा? बोर्ड मॉडल क्वेश्चन ये भी है, ये भी आपका बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, ठीक है? तो इसको हल्का में नहीं लेना है, हल्का में तो लेना नहीं है, लेकिन इसको फोड़ देना है, ठीक है? कैसे फोड़ेंगे सर जी? तो आइए, चौदह सौ चालीस में दो का अधिकतम घात क्या होगा? घात समझ रहे हैं, पावर, पावर भैया ये देखिए x के पावर में दो, ये क्या है? ये क्या है? ये आपका घात है, ये क्या आपका घात है, इसको घात कहते हैं। नहीं समझे? चलिए फोर, फोर है ये, फोर के पावर में टू लिखा हुआ है, तो ये टू क्या है? घात है। क्या है? घात है। सेवन के पावर नाइन, ये नाइन क्या है? घात है। ये सब चीज समझ रहे हैं ना? एक एक चीज क्लियर करेंगे, जितना भी कॉन्सेप्ट बनता है वो सारा चीज हम आपको बताएंगे, ठीक है? ऐसा नहीं है कि हम केवल क्वेश्चन लेकर आ गए हैं। क्वेश्चन देखिए, Objective question गणित का मतलब हुआ उसका कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए और उसका जो बनाने का तरीका है वो पता होना चाहिए, ठीक है? देखिए तो चलते हैं, चौदह सौ चालीस में दो का अधिकतम घात कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले क्या करना है, जो ये चौदह सौ चालीस है, घात की जब भी बात करें अधिकतम घात, तो पहले चौदह सौ चालीस का आप एलसीएम निकालिए। क्या निकालिएगा? एलसीएम निकालिएगा, ठीक है? चौदह सौ चालीस का क्या निकालिएगा? एलसीएम निकालिएगा। क्लियर ना? कैसे निकालिएगा ध्यान दीजिए, ऐसे निकलता है एलसीएम। दो से लगाइए, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, जीरो। फिर लगाइए दो से छत्तीस दूना बहत्तर होता है जीरो। फिर लगाइए दो से अठारह बार में, फिर दो से लगाइए नौ बार में, फिर दो से लगाइए पैंतालीस बार में, फिर पाँच से लगाइए नौ बार में, फिर तीन से लगाइए तीन बार में। ये आपका एलसीएम हुआ, जिसको हम लॉसो बोलते हैं। क्लियर ना? अब देखिए इसमें खोजना क्या है, तो खोजना है दो, क्योंकि इसमें पूछ रहा है दो का घात। अगर इसमें पूछता पांच का घात तो क्या होता, तीन का घात तो हम सारा चीज बता देते हैं। दो का घात पूछ रहा है तो दो को पकड़िए, एक दो तीन चार पांच, कितना बार है? पांच बार। तो इसको हम लिखेंगे दो को पावर पांच, और ये पांच क्या है? घात है। ये पांच क्या है? घात है। और आपसे पूछ रहा था दो का अधिकतम घात क्या होगा, तो आंसर निकल गया दो का अधिकतम घात कितना होगा? पांच। ऑप्शन नंबर सी के साथ जाइएगा, सही होगा।
अब चलिए इसमें समझाते हैं, क्या समझाएंगे सर जी, आइए इसमें कॉन्सेप्ट है वही समझाएंगे। अगर मान लीजिए इसमें कहता है तीन का अधिकतम घात क्या होता तब क्या आप बताते, जल्दी बताइए, आप लोग बताइए। अगर पूछ देता कि तीन का अधिकतम घात क्या होगा तो आपका आंसर क्या आता, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए। देखिए तो पहले हम तीन को खोजते, कोई दिक्कत नहीं, तीन यहाँ पर है एक बार, तीन यहाँ पर है, तो सीधी सी बात है तीन कितना बार है, दो बार, तो तीन का पावर दो, और ये दो क्या है, अधिकतम घात है, तो दो हो जाता है इसका आंसर। पांच पूछ रहा है तो पांच देखिए इसमें यहाँ पर है, पांच कितना बार है, एक बार है, तो एक जो है आपका ये अधिकतम घात हो जाता है। कोई दिक्कत, कोई डाउट, कोई परेशानी या समझ में नहीं आ रहा है, दिमाग को हल्का करके आइए और गणित सीख के जाइए। नहीं बाहरी चीज को आप दिमाग में रखे हैं तो गणित नहीं सीखिएगा भाई मेरे, ठीक है। चलिए तो ये चीज समझ गए, ऑप्शन सी के साथ जाइएगा। आते हैं अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन रहा आपके सामने, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, जवाब दीजिएगा। इसमें कह रहा है क्वेश्चन नंबर नाइन में, निम्न में से कौन जो है परिमेय संख्या है। लीजिए फिर से परिमेय और अपरिमेय का खेल आ गया, ये तो समाप्त होने वाला है नहीं, क्योंकि वास्तविक संख्याएं में अगर Objective पूछेगा बोर्ड एग्जाम तो परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, भाज संख्या, अभाज संख्या, शांत अशांत, ये सब क्वेश्चन बनता है Objective के लिए, ठीक है। इसका कोई लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आता है, क्लियर ना। चलिए तो इसमें कह रहा है कि निम्न में से कौन परिमेय संख्या है, तो परिमेय संख्या क्या रूट थ्री परिमेय संख्या है? नहीं। कहिएगा सर जी क्या से नहीं है, तो थ्री को रूट से बाहर नहीं निकालेंगे, निकल सकता है और नहीं निकलेगा, इसलिए रूट थ्री जो है अपरिमेय संख्या है। दो रूट दो बट्टा दो होगा, क्यों होगा? देखिए पहले तो इसको काट लीजिए, रूट दो से रूट दो कैंसिल, बच गया कितना दो। अब ये दो क्या है तो भाई, तो दो रूट के अंदर है नहीं है, तो मतलब क्या है ये परिमेय संख्या है। क्या रूट फाइव को हम निकाल सकते हैं? नहीं, तो ये आपका अपरिमेय है। सिक्स को नहीं, ये अपरिमेय है। मतलब किसके साथ जाइएगा? ऑप्शन बी के साथ। ऑप्शन बी के साथ क्यों जाइएगा? इसलिए जाइएगा क्योंकि यहां पर केवल दो है और जितनी भी संख्याएं होती है वो सारी संख्या क्या है, परिमेय संख्या है, ठीक है। क्लियर है यहां तक, कोई दिक्कत? चलिए ये चीज हो गया। अब आइए अगला क्वेश्चन आपको देते हैं, ठीक है। जवाब दीजिएगा, फटाक से जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर दस है आपके सामने, इसका आंसर फटाक से आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें, ठीक है। चलिए चलिए जवाब दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, कह रहा है निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है। बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए तो आपका जवाब क्या आना चाहिए, फटाक से जवाब दीजिए, क्या आना चाहिए? रूट सेवन नहीं, ये रूट सेवन क्या है पहले बताइए, परिमेय या अपरिमेय? तो जो अपरिमेय के साथ जाते हैं उसका गलत है।
क्लियर? चलिए, ऐसा नहीं है, जो अपरिमेय के साथ जाते हैं उनका सही है, क्योंकि रूट सेवन को हम नहीं निकाल सकते हैं रूट से बाहर। यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी रूट दो बट्टा रूट फाइव क्या है, अपरिमेय है, नहीं निकाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर रूट थ्री और रूट सेवन ये भी आपको अपरिमेय है। क्लियर है? अब कहिएगा सर जी ये भी तो नहीं निकलेगा, नहीं निकलेगा तो इसको पहले सॉल्व कीजिए, ठीक है। देखिए ये जो रूट पचहत्तर है ना, इसको हम क्या लिख सकते हैं, पांच रूट थ्री लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, पांच रूट थ्री, ठीक है, क्लियर। और अड़तालीस को क्या लिख सकते हैं, चार रूट थ्री, क्या लिख सकते हैं, चार रूट थ्री। अब देखिए रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल, तो क्या बच गया यहाँ पर, ये बच गया आपका फाइव और बट्टे फोर। बताइए फाइव बट्टा फोर क्या है, परिमेय या अपरिमेय? तो ये आपका है परिमेय संख्या। क्या है, परिमेय संख्या, क्योंकि ये तो रूट से बाहर है ना, ये क्या है, रूट से बाहर है, तो ये आपका परिमेय संख्या हो गया। क्लियर? कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं है ना? इस तरह से अगर पहले अगर रूट के अंदर में देख लीजिएगा, अगर तो हम तोड़ टूटने वाला है तो तोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं टूटता है तो फिर आप देख लीजिए क्या है, जैसे ये सब नहीं टूटेगा, सेवन को नहीं तोड़ सकते हैं, दो को पांच को नहीं तोड़ सकते हैं, थ्री सेवन को नहीं तोड़ सकते हैं, लेकिन पचहत्तर को तोड़ सकते थे इसलिए तोड़ दिए, फोर्टी एट को तोड़ सकते थे तोड़ दिए, उसके बाद सॉल्व किए हैं, फिर देख लिए क्या है परिमेय और अपरिमेय, तो पता चल गया ये परिमेय संख्या है। क्लियर? आइए आराम से समझिए, इस अंदाज में, देसी अंदाज में, ठीक है। और जो बताएंगे सीधे कहाँ चिपक जाएगा, दिमाग में। गणित से डरने वाले आइए मेरे साथ, दिमाग में चिपका चिपका के चिपका चिपका के सारा क्वेश्चन एक जगह इकट्ठा कर देंगे, ठीक है। तो आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है। क्वेश्चन नंबर है ग्यारह, क्या रहा है कि दो क्रमिक सम संख्याओं का जो एचसीएफ होता है वो क्या होता है। दो क्रमिक मतलब लगातार, क्रमिक मतलब क्रम वाइज मतलब लगातार, दो क्रमिक सम संख्याओं का एचसीएफ क्या होगा, जल्दी बताइए। तो देखिए सबसे पहले आप एक एग्जांपल लीजिए आप अपने मन से। दो क्रमिक सम संख्या क्या रहा है, अब ये ना कहेगा सर सम संख्या क्या होता है और, और विषम संख्या क्या होता है। सम संख्या वैसी संख्या जिसमें दो से पूरा पूरा भाग लग जाए, अब विषम संख्या वैसी संख्या जिसमें दो से पूरा पूरा भाग नहीं लगे, जैसे दो चार नहीं, ये सब क्या है, ये सब सब संख्याएं हैं, छः आठ दस बारह, जिसमें दो से भाग लगता है सम है, जिसमें दो से भाग नहीं लगता है वो भी सम है। बस सीधा सा बात है, याद रखिए, ठीक है। तो क्रमिक संख्या है, चलिए हम समझते हैं, हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे कि कैसे समझेंगे कि दो क्रमिक संख्याओं का एचसीएफ क्या होगा। तो बड़े ही प्यार से निकालते हैं, दो क्रमिक मतलब लगातार, छोड़ के नहीं लेना है, सम संख्या लेना है। तो सबसे पहले अगर हम शुरुआत से शुरू करें तो पहली सम संख्या आपका क्या हो जाएगा, दो।
ठीक है। उसके बाद अगला संख्या क्या हो जाएगा, सम संख्या चार, क्योंकि थ्री नहीं होगा। अब बताइए दो और चार का जो एच सी एफ होगा वो क्या होगा, दो और चार का एच सी एफ, दो और चार का एच सी एफ क्या होता है, ये आपका होता है दो। कहिएगा कैसे सर जी, तो आइए पहले दो का गुणनखंड निकालिए, तो इसको लिखेंगे एक गुना दो, पूरा एकदम तोड़ देना है, ठीक है, पूरा गुणनखंड तोड़ना है। चार को कैसे लिखेंगे, चार को लिखेंगे एक गुना दो गुना दो लिखेंगे। अब देखिए दोनों में कॉमन क्या है, दोनों में कॉमन क्या है, तो कहिएगा सर जी इसमें एक है, क्या कहिएगा सर इसमें एक है तो एक ले लीजिए, और क्या है दो है तो दो ले लीजिए, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, तो आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया एक गुना दो, पहले एक था फिर गुना दो, और एक गुना दो करेंगे तो क्या होगा दो, तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका एच सी एफ हो गया, ये क्या हो गया आपका एच सी एफ हो गया, ठीक है। कोई दिक्कत कोई परेशानी, क्लियर, समझ गए ना, इसी तरह से निकालना है, ठीक है। और हमेशा याद रखिएगा दो क्रमिक सम संख्याओं का हमेशा ये एच सी एफ जो होता है वो दो ही होता है, याद रखिएगा। तो आप जाइएगा ऑप्शन बी के साथ। अगला क्वेश्चन देखिएगा, प्यार से समझिएगा, ठीक है। बोर्ड मॉडल क्वेश्चन करा रहे हैं, वही क्वेश्चन जो आपसे 2025 में देखिएगा सारा क्वेश्चन टकराएगा इससे, ठीक है, इसलिए अभी से आप लोग तैयारी में लगे रहिए, क्लियर। चलिए चैप्टर वाइज आपको करा देते हैं सारा Objective, फिर आपको ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है उधर उधर, ठीक है, इधर उधर ज़्यादा दिमाग नहीं लगाइएगा, चैप्टर वाइज Objective कर लीजिए, पचास में पचास Objective आप करके आइएगा कंप्लीट। यह निम्न निम्नलिखित में कौन जो है परिमेय संख्या है, फिर से परिमेय संख्या के बारे में पूछ रहा है, तो आपका जवाब क्या आना चाहिए। देखिए पहला ऑप्शन कहेगा सर अब तो अब तो आप लोग डायरेक्ट बोल सकते हैं ना कि परिमेय है अपरिमेय, बहुत सारा क्वेश्चन करा दिए हैं, तो रूट थ्री को नहीं निकालेंगे अपरिमेय, ये रूट दो से रूट दो कैंसिल, तो ये आपका हो गया दो बट्टा तीन, तो दो बट्टा तीन क्या है परिमेय, तो ऑप्शन बी के साथ जाएंगे क्योंकि परिमेय आपसे पूछ रहा है। रूट फाइव तो निकलेगा नहीं और रूट आठ नहीं निकलेगा, तो इस दोनों को तो छांट दीजिए पहले ही, ठीक है, क्लियर है। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन रहा आपके सामने, वाह शानदार क्वेश्चन है, लाजवाब क्वेश्चन है, और इसको भी लाजवाब है तो लाजवाब तरीके से इसको उड़ा देना है, ठीक है, दिमाग में चिपका देना है, क्लियर। चलिए क्या रहा है, दो या दो से अधिक अभाज्य संख्याओं का मौसम क्या होता है, दो या दो से अधिक अभाज्य संख्या का मौसम। देखिए क्वेश्चन कैसे घुमाया है, क्वेश्चन कैसे घुमाया है समझिएगा। कह रहा है दो या दो से अधिक अभाज्य संख्या, देखिए अभाज्य संख्या का डायरेक्ट एक ही मतलब समझिए, चाहे दो से अधिक रहे चाहे पचास रहे चाहे अनंत रहे, ठीक है, अभाज्य संख्या का मौसम हमेशा नोट कर लीजिए, ठीक है, नोट कर लीजिए, ठीक है, नोट में आप लोग लिख लीजिएगा अभाज्य संख्या का, अभाज्य संख्या का H C F H C F हमेशा हमेशा एक होता है। क्या होता है? एक होता है। कहिएगा सर आप तो ये लिख दिए हैं, लेकिन आप एक एग्जाम्पल दे देते तो बड़ा मज़ा आ जाता। तो आपको जिसमें मज़ा है वही चीज़ तो हम आपको देने के लिए आए हैं, ठीक है। चलिए ये याद रखिएगा, ठीक है, कि अभाज्य संख्या का एचसीएफ हमेशा एक ही होता है, चाहे वो अभाज्य संख्या एक रहे, चाहे वो एक हजार रहे, चाहे वो एक लाख रहे, ठीक है। यहाँ कह रहा है दो से अधिक तो कोई दिक्कत नहीं है, हालांकि आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, लेकिन इस पर थोड़ा चर्चा करेंगे, एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं कि कैसे अभाज्य संख्या का एचसीएफ एक होता है। तो लीजिए ना, आप अपने मन से एग्जाम्पल देखिए, समझिए। अभाज्य संख्या क्या है आपका, जल्दी से बताइए। अभाज्य संख्या क्या है? दो सम और अभाज्य दोनों संख्याएं हैं, याद रखिएगा। चलिए अभाज्य संख्या हम लेते हैं तीन और पांच, ठीक है, ये तीन पांच है, तो इसका जो एचसीएफ निकालिएगा क्या होगा? तो सबसे पहले आप क्या करिएगा कि तीन का गुणनखंड निकालिएगा तो एक गुना तीन हो जाएगा, और पांच का निकालिएगा तो ये हो जाएगा एक गुना पांच। अब बताइए दोनों में कॉमन क्या है? दोनों में कॉमन क्या है जल्दी से आप लोग बताइए। तो कहिएगा सर जी दोनों में कॉमन क्या रहेगा? इसमें एक है, इसमें भी एक है, तो जो दोनों में कॉमन होता है वही तो आपका एचसीएफ होता है, वही तो आपका क्या होता है, एचसीएफ होता है। क्लियर है? सारा चीज क्लियर है यहाँ पर? अगर मान लीजिए, चलिए एक एग्जाम्पल और देते हैं आपको, ठीक है, समझिएगा। एक एग्जाम्पल और देते हैं। जैसे मान लीजिए ये कह रहा है दो या दो से अधिक संख्या, दो रहे तो भी और दो से अधिक संख्या रहे तो भी एचसीएफ तो एक ही होगा, लेकिन एग्जाम्पल बताते हैं। जैसे मान लीजिए तीन पाँच सात नौ नहीं है, नौ भाग संख्या है क्योंकि नौ में तीन से भी भाग लगता है, ठीक है। ग्यारह तेरह ये सब क्या है, अभाज्य संख्या है, ठीक है। अब इसका निकालिए, अब देख सकते हैं अगर सबका गुणनखंड निकालेंगे तो इसका निकालिएगा तो क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए, इसका निकालिएगा तो एक गुना तीन होगा, इसका निकालिएगा क्या होगा, एक गुना पाँच होगा, इसका क्या हो जाएगा, एक गुना सात हो जाएगा, इसका एक गुना ग्यारह हो जाएगा, और इसका क्या हो जाएगा, एक गुना तेरह हो जाएगा। तो सब में कॉमन क्या है, पहले उस चीज को देखिए आप, सब में कॉमन क्या है। देखिए इसमें कॉमन एक है, इसमें भी एक है, इसमें भी एक है, इसमें भी एक है, इसमें भी एक है। जो सब में कॉमन होता है ना वही आपका एचसीएफ होता है। तो आपका यहाँ पर एचसीएफ क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए, आपका जो एचसीएफ हो जाएगा वो एक हो जाएगा। कोई दिक्कत? समझ गए? मतलब ये जो हम <clears throat> अब इतना जो समझा दिए हैं, जरूरी नहीं है इतना याद रखना, ये सिर्फ याद रखिएगा अभाज्य संख्या का मौसो ही एक होता है, कोई दिक्कत नहीं, चिपका चिपका देंगे हम यहाँ से, क्लियर। देखिए अभाज्य संख्याओं का मौसो हमेशा एक होता है, चाहे वो एक दो अभाज्य संख्या रहे या कितना भी रहे, ठीक है। चलिए उम्मीद करते समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन है लाजवाब क्वेश्चन है, ठीक है, रसगुल्ला वाला क्वेश्चन दिए हैं, वैसा क्वेश्चन जो डायरेक्ट आपसे एग्जाम में लड़ेगा, ठीक ना। क्वेश्चन नंबर चौदह है, ध्यान दीजिए, कह रहा है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्याएं हो सकती है। बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है और काफी शानदार क्वेश्चन है। देखिए परिमेय संख्याओं के बीच याद, अगर याद रखना चाहते हैं तो याद रख लीजिए मेरे हिसाब से, नहीं तो वैसे आप एक एग्जाम्पल समझिए, जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं और आप समझिएगा, ठीक है। जैसे हम कह रहे हैं कि चार, चार क्या है परिमेय संख्या, और एक लेते हैं पांच, चार और पांच, ठीक है, दोनों परिमेय संख्या है। इसमें कह रहा है दो परिमेय संख्याओं के बीच, अब ये चार और पांच दोनों क्या है परिमेय संख्या है। अब ये दोनों संख्याओं के बीच में कितनी क्या है परिमेय संख्या हो सकती है, बताइए। देखिए आपको पता है ये चार से पांच के बीच का जो डिस्टेंस है ना, जो जितना देख रहे हैं इतना है नहीं। देखिए आप जानते हैं कि चार दशमलव, अगर हम चार से आगे बढ़ेंगे, चार से आगे बढ़ेंगे तो एक तो चार होगा, ठीक है, उसके बाद आपका क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए, उसके बाद हो जाएगा चार दशमलव एक, चार दशमलव दो, चार दशमलव तीन, चार दशमलव पाँच, तरह से फाइव तक जाएंगे। अब उसके बाद चार दशमलव जीरो एक, चार दशमलव जीरो दो, चार दशमलव जीरो तीन, चार दशमलव जीरो फोर, यानी डॉट डॉट इसी तरह से कहाँ तक जाएंगे, फाइव तक। फिर उसी तरह से इसमें देखिएगा चार दशमलव जीरो जीरो एक, चार दशमलव जीरो जीरो दो, मतलब आप इसमें क्या देख रहे हैं, हम समझाना क्या चाह रहे हैं आपको, समझ रहे हैं चीज को? हम समझाना ये चाह रहे हैं कि इसमें जो है ना बहुत सारी संख्याएं हैं जो परिमेय है, ये सब क्या है, चार और पांच के बीच, ये बीच की संख्या है, चार और पांच के बीच की ये संख्या है जो ये सब क्या है, परिमेय है। मतलब आप कहेंगे सर इस तरह से तो बहुत सारा हो जाएगा, हाँ होगा, बहुत सारा होगा, बहुत सारा होगा, मतलब कितना होगा, मतलब कितना होगा, ऑप्शन में देखिए, मतलब कितना होगा, मतलब अनंत हो जाएगा। ऑप्शन डी के साथ जाइएगा, ठीक है, मतलब कितना होगा, अनंत होगा। क्लियर है, ये समझ रहे हैं, इस तरह से पढ़ना है आपको, ठीक है, गणित समझना है तो याद रखिएगा दो परिमेय संख्याओं के बीच हमेशा याद रख लीजिएगा। अब इतना तो निकालिएगा नहीं आप, इसलिए आपको ये सब चीज भूल जाना है। नोट करना चाहते हैं तो नोट कर सकते हैं, कोई बड़ी गलत बात नहीं है, अच्छी बात है, लेकिन याद रखना है आपको जरूरी, याद रख लीजिए, बेहतर रहेगा। टाइम जो है मैनेजमेंट होगा, टाइम बच जाएगा एग्जाम में। याद रखिएगा दो परिमेय संख्याओं के बीच जो है अनंत परिमेय संख्याएं होती है। ऑप्शन डी के साथ जाइएगा, और जब डी के साथ जाइएगा तो हम चलेंगे अगला क्वेश्चन के साथ, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा अपरिमेय संख्या है। लीजिए अभी भी खत्म नहीं हुआ है परिमेय अपरिमेय का खेल, तो कोई दिक्कत नहीं, नहीं खत्म हुआ तो अपना क्या, अपना तो सॉल्व करना है, ठीक है, और वैसे ही करना है जिस तरह से हम करते आ रहे हैं। क्लियर, क्लियर ना? तो देखिए अब देखिए वो क्या रहा, अपरिमेय, ये क्या है जल्दी बताइए, ये परिमेय संख्या है। क्यों? चौसठ का क्या होता है, आठ होता है, छत्तीस का छह होता है, ठीक है, इक्यासी का क्या होता है, इक्यासी का नौ होता है, टू पॉइंट क्या है, कितना है, टू पॉइंट फाइव है, तो इसका तो नहीं निकलेगा, ये दशमलव में जाएगा। उनचास का कितना होता है, सात होता है, नौ का तीन होता है, तो जो निकल गया वो क्या है, परिमेय, और जो नहीं निकला अपरिमेय। हमसे पूछ रहा था अपरिमेय, ऑप्शन सी के साथ जाएंगे और यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? चलिए, और परिमेय और परिमेय का बहुत सारा खेल खेल लिए हैं, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ठीक। अगला क्वेश्चन, देख हमने कहावत सुने होंगे आप लोग, जो चीज देखने में बड़ा लगता है उसका काम बड़ा नहीं होता है, वो क्या होता है आप बताइए कमेंट में, ठीक है। जो देखने में, आप वैसे एग्जांपल समझ सकते हैं, क्या कहता है, जो गरजता है वो बरसता नहीं है, ठीक है। उसी तरह से जो बड़ा देखने में लगता है वो कुछ कर नहीं सकता है, भले आप डराइएगा, आप देखकर डर सकते हैं। देखिए कहते हैं ना कि जो बॉडी बिल्डर होता है के सामने में जब जाइएगा ना तो आप डर जाइएगा पहले ही, क्यों? क्योंकि उसके जो शरीर का बनावट है ना वो काफी बेहतरीन है, लेकिन क्या बॉडी से कुछ हो सकता है? नहीं, हिम्मत से होता है सारा चीज। लाखों बॉडी बना लिए हैं, बहुत हैवी बॉडी है, टेन पैक है, टाइगर श्रॉफ भी फाइल है वहां पर, लेकिन आप एक कुत्ता को देखकर डर जाते हैं, तो ऐसा बॉडी लेकर क्या करिएगा? हाँ, दिखाने के लिए तो ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्लियर ना? तो वही है, ये देखने में बड़ा है, आप डर गए होंगे सर क्वेश्चन तो देखने में इतना बड़ा है, बहुत सारा स्टूडेंट तो पढ़ भी नहीं पाएगा डर से, कौन इतना पढ़ेगा। लेकिन ये जितना आसान है ना उतना क्वेश्चन अभी तक आप आसान नहीं पढ़े होंगे कि सर कैसे सही में? हाँ बिल्कुल सही में। कैसे? कह रहा है वृत्ताकार पथ पर तीन धावक दौड़ प्रारंभ करते हैं, आर्मी का मान लीजिए इसका है दौड़ है, ये तीन धावक है, धावक समझते हैं दौड़ने वाला, घोड़ा, ठीक है। तो एक जो है ये चक्कर होगा, ठीक है, ये चक्कर लिखा गया है। एक चक्कर लगाने में क्रमशः दो घंटा, चार घंटा और छह घंटा लगता है। तीनों को प्रस्थान बिंदु पर पुनः मिलने में लगा समय क्या होगा? मतलब मान लीजिए कि एक पॉइंट से चलना स्टार्ट किया यहां से, ठीक है, यहां से चलना स्टार्ट किया, अब फिर से क्या रहा है कि वापस जो है यहां पर कब आएगा? नहीं, जैसे ऐसा नहीं समझिए, तो ऐसे समझिए, समझना जरूरी है, ठीक है, इसलिए हम समझा रहे हैं। नहीं जरूरी रहता तो नहीं समझाते, तो जरूरी है वही। मान लीजिए यहाँ से कोई तीन लड़का दौड़ना स्टार्ट किया, अब ये कह रहा है एक को दो घंटा, एक को चार घंटा और छह घंटा लगता है, तो कह रहा है पुनः तीनों को यहाँ पर आने में फिर कितना समय लगेगा, पुनः यहाँ पर तीनों को एक साथ। तो देखिए तीनों को जब एक साथ अगर यहाँ पर आएगा तो क्या करेंगे आप, देखिए यहाँ पर दो ही चीज निकलता है, या तो एचसीएफ निकलता है या तो एलसीएम निकलता है। लेकिन देखिए यहाँ पर जब तीनों एक जगह पर पूछ रहा है, मतलब क्या बोल रहा है कि तीनों कब एक ही जगह पर आएगा, तो इस स्थिति में जो तीनों में कॉमन होता है, जो तीनों का कॉमन होगा वही ना आप यहाँ पर आएगा, जो तीनों का कॉमन टाइम निकलेगा वही तो होगा इसका मतलब प्रस्थान बिंदु ना। तो कॉमन किसमें निकालेंगे, एचसीएफ है या एलसीएम में, तो हमेशा आपको एचसीएफ निकालना है, ठीक है। तो निकालिए दो, चार और छह का एचसीएफ। तो कैसे निकालिएगा, देखिए दो का गुणनखंड तोड़ लीजिए, एक गुना दो, चार का निकाल लीजिए, एक गुना दो गुना दो, पूरा तोड़ना है, ठीक है। छह का निकालिए, एक गुना एक गुना दो गुना तीन। अब बताइए सब में कॉमन क्या है, सब में कॉमन क्या है, आप जल्दी से बताइए। तो देखिए सब में कॉमन क्या है, तो एक तो है ही, ठीक है, ये एक सब में कॉमन है, तो आप लिख लीजिए एक गुना, उसके बाद कॉमन क्या है दो, यहां भी दो, यहां भी दो, यहां भी दो, तो दो, ठीक है। सॉरी यहां पर देखिए मिस्टेक हो गया, हम एचसीएफ निकाल दिए है ना, ये मिस्टेक हो गया, ठीक है। देखिए एचसीएफ यहां नहीं निकलेगा, ठीक ना, यहां पर क्या निकलेगा, यहां निकलेगा एलसीएम, नहीं यहां पर क्या निकलेगा एलसीएम। हमको लगा कोई अगला क्वेश्चन में लगभग एचसीएफ निकलता है, इसलिए हमको लगा वही क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर जो है ना हम निकालेंगे एलसीएम, तो एलसीएम तो आप ऐसे निकाल सकते हैं, दो से निकालिए, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, फिर नहीं लगेगा तो नहीं लगेगा तो कोई दिक्कत नहीं, छोड़ दीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, यहीं पर इसको छोड़िए और रहने दीजिए, सबको गुना कर लीजिए, ये आपका एक है, तो गुना कर लीजिए, दो गुना एक गुना दो गुना तीन, कितना हो गया, तीन दूनी छः दूनी बारह, यानी कितना समय लगेगा उसको, बारह घंटा समय लगेगा। देखिए ऑप्शन किसमें है, ऑप्शन सी के साथ जाइएगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ठीक है। जब कभी भी एक ही स्थान से कोई भी घोड़ा दौड़े, इंसान दौड़े, धावक दौड़े, ठीक है, या गाड़ी एक ही स्थान से चलना प्रारंभ करे, और तीनों का टाइम दिया है कि इसको इतना देर लगता है, बी को इतना देर लगता है, सी को इतना देर लगता है, तो वो पुनः कितने समय के बाद वो एक ही स्थान पर आएगा, यानी प्रारंभिक स्थान पर आएगा। तो हमेशा एलसीएम निकालना है। क्या निकालिएगा, एलसीएम। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्रह है आपके सामने। अब उसी टाइप का क्वेश्चन है लगभग हम जो बता रहे थे। कह रहा है एक वृत्ताकार पथ पर तीन धावक एक ही स्थान से दौड़ना शुरू करता है, एक चक्कर लगाने में क्रमशः क्रमशः एक घंटा, तीन घंटा और पांच घंटा का समय लगता है। तो सेम वही क्वेश्चन है, तो तीनों को प्रस्थान बिंदु पर फिर से फिर मिलने में कितना समय लगेगा, ये भी आपका बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है, पीछे का जो क्वेश्चन था उसी तरह से। यहाँ पर वैल्यू अलग अलग है, एक तीन पांच है, तो आप एक तीन पांच का क्या कीजिए, एलसीएम निकाल लीजिए, तो एलसीएम आपका यही हो जाएगा, क्योंकि लगेगा नहीं इसमें भाग, तो आप गुना कर लीजिए, एक गुना तीन गुना पांच कितना हो गया, पंद्रह हो गया, पंद्रह घंटा लगेगा। देख लीजिए ऑप्शन किसमें है, ऑप्शन डी के साथ जाइएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल सही हो जाएगा। क्लियर है, आराम से समझिएगा, ठीक है। देखिए समझ में नहीं आता है तो वीडियो को फिर दोबारा देख सकते हैं, क्लियर ना, ऐसा नहीं है कि नहीं देख सकते हैं, दोबारा देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अठारह कहता है भाग लेमा ए बराबर बी क्यू प्लस आर, भाग लेमा ए बराबर बी क्यू प्लस आर में अगर क्यू बराबर जीरो होगा, क्यू बराबर जीरो होगा जब, अब चार कंडीशन दिया गया है, क्वेश्चन देखने में बहुत बड़ा है, ठीक है। यूक्लिड विभाजन जो आपका एक प्रमेय आता है वो शायद आप लोग देखे होंगे, ठीक है। एक आता है यूक्लिड विभाजन, ठीक ना, उसमें आप लोग शायद ये चीज देखे होंगे। तो यूक्लिड विभाजन में आपको पता है कि ये जो फॉर्मूला होता है ए बराबर बी क्यू प्लस आर, या क्या किसका फॉर्मूला है, यूक्लिड विभाजन का, ठीक है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर। देखिए सर इस तरह से हम भाग लगाते हैं और नीचे शेषफल आता है, तो शेषफल आपका आर हो गया, ये आपका क्यू आ गया, ठीक है, ये आपका बी आ गया, ये आपका ए आ गया। समझिएगा कॉन्सेप्ट बता रहे हैं आपको। कह रहा है कि भाग लेमा, ये नया वर्ड देखने को मिल रहा है, शायद भी नया, मेरे लिए भी नया है, आप लोगों के लिए भी नया होगा, बाकी से कोई मतलब नहीं है। कह रहा भाग लेमा ए बराबर बी क्यू प्लस आर में अगर क्यू बराबर जीरो हो, मान लीजिए यहाँ पर क्यू बराबर अब की बार जीरो हो गया, जब कंडीशन दिया है क्या बी ए से बड़ा होगा, बी बराबर ए होगा, या बी ए से छोटा होगा, या आर बराबर जीरो होगा। तो सीधी सी बात है, अगर हम इसी चीज को यहां पर देखिए करते हैं, जैसे कि मान लीजिए हम पांच से चार में भाग लगाते हैं। अब यहां पर देखिए ऐसा नहीं है पांच, अगर अगर एक मिनट समझिएगा, अगर मान लीजिए कि हम यहां पर ध्यान दीजिए, अगर यहां पर हम चार लिख दें, यहां पर पांच लिख दें, तो ये तो चार एकम चार हो गया, तो शेषफल तो ये भागफल तो आपका जीरो नहीं आया, लेकिन हमको बोल दिया है कि भागफल यहाँ पर जीरो होगा तब क्या होगा कंडीशन, ठीक है। तो इसलिए इस चीज को हम दोबारा नहीं इधर से लिखेंगे, ठीक है, इस चीज को थोड़ा समझिएगा आप लोग, क्योंकि जब कंडीशन में दिया गया है कि क्यू जीरो है, तो सीधी सी बात है अगर क्यू जीरो होगा तो अगर मान लीजिए हम यहाँ पर लेते हैं फाइव, यहाँ पर लेंगे फोर। अब देखिए फोर में तो ये फाइव से भाग लगेगा नहीं, तो जब भाग नहीं लगता है तो हम क्या करते हैं, क्या करते हैं, जीरो देते हैं, दशमलव लगाते हैं, फिर यहाँ जीरो देते हैं, पचास कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। ये अब की बार पूरा पूरा कट गया, ठीक है। तो जीरो दशमलव आठ है, जीरो दशमलव आठ है। क्या रहा क्यू अगर जीरो होगा जब, देखिए क्यू अगर जीरो होगा तो हम क्या लिए थे, आपका ये क्या हो गया, बी हो गया, ये आपका क्या हो गया, बी हो गया, और ये आपका क्या हो गया, ए हो गया। तो देखिए बी और ए में आप देखिए क्या है, यहाँ पर तुलना करिए, क्या बी जो है ए से बड़ा है, तो बिल्कुल बी जो है ये ए से बड़ा है। क्या बी बराबर ए है, ये तो होगा नहीं, दूसरा ऑप्शन तो नहीं होगा। उसके बाद कह रहा है क्या बी जो है ए से छोटा होगा, बी जो है ए से छोटा होगा, नहीं होगा। अगर छोटा होता तो फिर भागफल हमारा जीरो नहीं आता। और आर क्या जीरो होगा, नहीं होगा। इसलिए यहां पर जो आपका ऑप्शन नंबर ए जो दिख रहा है ये सही में जा रहा है, ठीक है, क्योंकि बी का मान जो है ये ए से बड़ा है, बिल्कुल बड़ा है, आप स्पष्ट देख रहे हैं। क्लियर है ना, समझ गए ना? थोड़ा सा आप दिमाग लगाइए इसमें हम क्या बताना चाहते हैं, और उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। आइए इस टाइप का और सारा क्वेश्चन है हम करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, क्या रहा है कि भाग लेमा ए बराबर बी क्यू प्लस आर में अगर आर जीरो होगा, अगर आर जीरो होगा जब, जब क्या होगा बताइए। सीधी सी बात है, इसमें कौन बड़ी बात है। आप एग्जाम्पल लीजिए, अभी जस्ट बताएं आपको इस तरह से हम भाग लगाते हैं। मान लीजिए फिर से वही लेते हैं हम फाइव, यहाँ देखिए, लेकिन आर जीरो आना चाहिए, आर मतलब शेषफल आपका जीरो आना चाहिए। तो अगर हम यहाँ पर लेते हैं दस, ठीक है, दस, तो पांच दूनी क्या हो जाएगा दस। अब की बार क्या आ गया, शेषफल जीरो, मतलब कट गया, मतलब जीरो आ गया, जीरो आ गया। अब क्या होगा यहां पर बताइए। अब कंडीशन देखिए, क्या बी ए को विभाजित कर रहा है, क्या रहा है बी ए को विभाजित करे, तो अब यहां पर पहले तो यह समझ लीजिए कि बी क्या है ए क्या है, ठीक है। ये आपका हो गया क्यू, ये आपका हो गया आर, ये आपका हो गया ए और ये आपका हो गया बी, ठीक है, समझ गए यहां तक। यानी कि ए कहते हैं भाज्य को, भाज्य, ये हो गया भाजक, ये हो गया भागफल, क्यू आपका भागफल होता है और रिमाइंडर यानी कि शेषफल होता है। यहां पर देखिए क्या बी जो है ए को विभाजित कर रहा है, बी जो है वो ए को विभाजित कर रहा है, तो बिल्कुल कर रहा है। बी जो है ए को विभाजित कर रहा है तब तो शेषफल जीरो आ रहा है, तो यानी कि पहला ऑप्शन आपका सही है। कह रहा है ए बी को विभाजित कर रहा है, ये तो उल्टा हो गया इसका, तो ये होगा नहीं। क्यू बराबर जीरो आ रहा है तो क्यू बराबर जीरो नहीं आ रहा है, बी बराबर जीरो, बी बराबर जीरो कैसे आ जाएगा भाई? ऑप्शन नंबर ए के साथ जाइएगा, बिल्कुल सही है। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है इसमें, उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे क्योंकि हम यहाँ पर सारा चीज क्लियर कर दिए हैं, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन रहा क्वेश्चन नंबर बीस, आपके सामने है, काफी शानदार क्वेश्चन है और इसको बनाइए आप लोग, जवाब दीजिए इसका क्या होगा।
कह रहा है यदि ए बराबर बी क्यू प्लस आर तो मोसो ए, ए बी का मोसो बराबर डैश का मोसो, बताइए बताइए जल्दी से क्या होगा इसका आंसर। कह रहा है कि अगर बी क्यू बराबर ए बराबर बी क्यू प्लस आर, देखिए ये कह रहा है अगर ए बराबर बी क्यू प्लस आर है तो ए बी का जो मतलब मोसो होगा वो डैश का मोसो होगा, ए बी का जो मोसो होगा बराबर डैश का मोसो होगा, ये पूछ रहा है, ठीक है। आप सभी को पता है जैसे हम निकालते हैं, ध्यान दीजिए, अगर हम यहाँ पर निकाल रहे हैं, मान लीजिए कि हम चार से चार और दस का हम निकाल रहे हैं यूक्लिड विभाजन से मोसो, तो देख रहे हैं दस बड़ा है, तो दस बड़ा है तो हम क्या करेंगे, चार से दस में लगाएंगे, ठीक है, दस में भाग लगाना है चार से, तो चार से लगाएंगे, चार दूनी आठ, इधर कितना बच गया शेषफल दो। अब क्या करेंगे, तो अब करेंगे ये जो बी है, ये जो चार है ना, फिर चार में शेषफल से भाग लगाएंगे, ठीक है, चार में शेषफल से भाग लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, दो गुना दो, पूरा पूरा कट गया, शेषफल कितना आ गया जीरो। अब देखिए हम क्या समझाना चाह रहे हैं आपको, समझिएगा। ये बात तो सही है कि ए बी का जो मोसो होगा, ए और बी का मोसो होगा बराबर डैश के मोसो के बराबर होगा। देखिए ए और बी का तो मोसो सही है, ठीक है, क्योंकि ये ए और बी है, ये दोनों क्या है, ए और बी है। देखिए ये आपका ए आ गया, ये आपका बी आ गया, नहीं अरे आपको पता है जो बड़ी संख्या होती है वो क्या होता है, ये आपका भाज्य हो गया, ठीक है। अगर हम यहाँ पर लिख दें तो ये जो बड़ी संख्या है ये आपका दस जो है ये भाज्य है, ये आपका भाजक कितना है, ये भाजक आपका चार है, ठीक है, भाजक कितना है, चार है। भाज्य को हम क्या बोलते हैं, भाज्य को ए बोलते हैं, ठीक है, और भाजक को क्या बोलते हैं, बी बोलते हैं। तो यहाँ पर मिस्टेक हो गया, बी आपका ये हो जाएगा ऊपर वाला, ठीक है। देखिए चार आपका क्या हो गया, बी हो गया। तो बात तो वही है, पूरा उल्टा पुल्टा लिख दिए, ठीक है, क्लियर। अब देखिए यहाँ पर क्या रहा है, ए बी का जो मोसो होगा बराबर डैश के मोसो के बराबर होगा। तो सीधी सी बात है, अगर ए बी का हम मोसो निकाल रहे हैं तो उसके बाद किसका काम कर रहे हैं, उसके बाद हम कर रहे हैं फिर से देखिए यहाँ पर हम निकाले हैं ना, ये बी क्यू हो गया, ये आपका हो गया बी, ये आपका क्यू, ये प्लस आर. अब जैसे हम यहाँ पर काम कंप्लीट कर दिए तो फिर हम निकाले हैं किसका, बी का, तो ये आपका आ गया बी, और उसके बाद फिर किसका निकाले हैं, शेषफल, यानी कि ये आर है इसका, यानी बी और आर का निकाले हैं, नहीं तो यानी ए बी का जो मोसो होता है वो बराबर होता है बी और आर के मोसो के बराबर। ऑप्शन नंबर बी में जाइएगा, ठीक है।
उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। अगर समझ में ये क्वेश्चन नहीं आया है, बहुत तो स्टूडेंट को लगता है नहीं आया होगा क्योंकि ये क्वेश्चन नया है। हालांकि इसमें थोड़ा समझना है आपको, जो चीज़ हम बताए हैं वीडियो को अगर एक से दो बार देखते हैं तो आप सही ढंग से समझ जाएंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, आ जाइए अगला क्वेश्चन देखिएगा। देखिए शानदार क्वेश्चन लेकर आए हैं फिर से आपके सामने, जवाब दीजिए फटाक से आप लोग। क्वेश्चन नंबर इक्कीस क्या क्या रहा है, ध्यान दीजिएगा। क्या रहा है, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम दो धनात्मक पूर्णांकों पूर्णांकों के निम्न में से किसे परिकलित करने की तकनीक है। मतलब ये इसका कहने का मतलब हुआ कि हम यूक्लिड विभाजन से क्या निकालते हैं। यूक्लिड विभाजन, इसका कहने का मतलब वही है कि दो धनात्मक पूर्णांकों निम्न में से पूर्णांकों के निम्न में से किसे परिकलित, मतलब किस चीज को दिखाने के लिए हम इसका उपयोग करते हैं यूक्लिड विभाजन का। सीधी सी बात है, यूक्लिड विभाजन से हम मौसो निकालते हैं। क्या निकालते हैं, मौसो निकालते हैं। जैसे आप जानते हैं कि ए बराबर होता है बी क्यू प्लस आर, इस फॉर्मूला से, ये आपका यूक्लिड विभाजन का फॉर्मूला है, और इसी फॉर्मूला से हम क्या निकालते हैं, मौसो निकालते हैं, ठीक है। जैसे हम कह देते हैं कि 40 और 12 का मौसो निकालें यूक्लिड विभाजन से, ठीक है। इस पर भी क्वेश्चन कराएंगे, टेंशन नहीं लीजिएगा, ठीक है। तो Objective में इस तरह से आ जाएगा तो आपका आंसर हो जाएगा मौसो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, 2025 के लिए तैयार रहिए, 50 में 50 Objective करके आना है, ठीक है। डरना तो है ही नहीं कि Objective है, ठीक है, फोड़ देना है Objective को देखते ही, क्योंकि चैप्टर वाइज Objective करा रहे हैं। कह रहा है यदि दो संख्याओं का मौसो 15 है, लॉसो 30 है, तो संख्याओं का गुणनफल क्या होगा। आपको पता है, एक चीज पता होगा, नहीं पता है तो नोट कर लीजिए। एक आपका आता है पहली संख्या, ठीक है, लिख लीजिएगा, पहली संख्या, ठीक है, पहली संख्या गुने गुने दूसरी संख्या, क्या होता है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर आपका क्या होता है, एचसीएफ गुना एलसीएम। फटाक से आप लोग नोट कर लीजिए इस चीज को, ठीक है, इस चीज को आप लोग जल्दी से नोट कर लीजिए, क्लियर, क्योंकि ये फॉर्मूला बहुत काम आने वाला है आप लोगों के लिए, ठीक है। क्या होता है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर एचसीएफ गुना एलसीएम। अब इसी फॉर्मूला से लगाना, अब इस फॉर्मूला को आप लोग नोट करिए और समझिएगा, सारा चीज यहीं पर है, इसको याद रखिएगा, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर एचसीएफ गुना एलसीएम, और इसको दिमाग में नोट कर लीजिए जैसे हो वैसे, ठीक है। अब क्या करना है, ध्यान दीजिएगा। तो यहां पर क्या रहा है, दो संख्याओं का मोसो और लॉसो दिया गया है, तो मोसो भी लॉसो दिया गया है। कह रहा है दो संख्याओं का गुणनफल क्या होगा, यानी दोनों संख्या का गुणनफल क्या होगा। तो मान लेते हैं पहली संख्या आपका ए है, दूसरी संख्या आपका बी है, और एचसीएफ आपको दिया गया है। एचसीएफ कितना है, एचसीएफ आपका पंद्रह है, ठीक है, गुना एलसीएम कितना है, एलसीएम तीस है। तो यहां से गुना कर लीजिए, पंद्रह तिया पैंतालीस होता है मेरे हिसाब से, आप लोगों के हिसाब से क्या होगा पता नहीं। चार सौ पचास देखिए, ऑप्शन ए के साथ जाइएगा, क्लियर, कंप्लीट। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन तेईस नंबर, तेईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, काफी शानदार क्वेश्चन है तेईस नंबर, ठीक है। चलिए जल्दी से आप लोग जवाब दीजिए क्या होगा। कह रहा है प्रत्येक धनात्मक समपूर्णांक के लिए निम्नलिखित में से कौन सत्य है? अब बताइए समपूर्णांक के लिए कौन सत्य है, आपको ये बताना है। क्लियर? देखना है ये जो चार ऑप्शन दिया गया है इसमें जो है ये सम संख्या आप निकालते हैं और निकल रहा है, रिजल्ट सम संख्या दे रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो दिया गया है यह टू एन प्लस वन के रूप का होता है, ये ये जो है टू एन के रूप का होता है या थ्री एन का, और इनमें से कोई नहीं। देखिए यहाँ पर जब एन का मान जो लीजिएगा आप वो एक दो तीन चार पाँच छः आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा, ठीक है, क्लियर। लेकिन यहाँ कह रहा है सम पूर्णांक के लिए रिजल्ट आपका सम आना चाहिए। आप इसमें से कोई भी संख्या रखेंगे तो सम आना चाहिए। अगर यहाँ विषम कहता तो विषम आना चाहिए, इसमें करीब क्या बड़ी बात है, ठीक है। तो यहाँ कह रहा है सम संख्या, तो पहला ऑप्शन चेक करेंगे, अगर n का मान एक रखेंगे तो दो गुना एक प्लस एक, तो ये कितना हो गया दो कम दो एक तीन। क्या ये सम है? नहीं है, तो ये तो पहला ऑप्शन नहीं होगा, इसको काट के फेंक दीजिए। दूसरा ऑप्शन क्या है टू एन, अगर दो गुना एन का मान एक लेंगे तो दो आ रहा है, क्या दो सम है? तो सम है। कहिएगा सर एक पर चेक किए हैं, मेरा मन है आप तीन पर चेक कीजिए। तो चलिए दो गुना तीन छह, छह क्या है, सम संख्या या विषम संख्या? सम संख्या, ये भी सही है। बहुत सारे स्टूडेंट कहेंगे सर और रोहित का बात मान लिए हैं, मेरा बात भी मान लीजिए, अब की बार आप सेवन पर निकाल लीजिए तो सेवन से निकाल लीजिए। एन का मान अगर सेवन लेंगे तो सात दूना कितना होता है चौदह, चौदह सम है ये विषम तो सम है। तो मतलब इसमें टू एन में आप इस एन का वैल्यू कुछ भी रखिएगा रिजल्ट आपका सम पूर्णांक ही आएगा। तो आप जाइएगा ऑप्शन बी के साथ, और ये जो है ना सब में आना चाहिए सम। ये कहिएगा सर इसमें अगर हम एन का मान दो रखेंगे तो तीन दूना छः सम है, लेकिन फिर देखिए यहाँ पर चार रखिए तो सम है, पाँच रखिएगा तो क्या सम है, विषम हो जाएगा। इसलिए कंडीशन सबके लिए सेम होना चाहिए, ठीक है, जैसे ऑप्शन बी में लागू हो रहा है, ठीक है। आइए समझिएगा, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर क्या रहा बासठ सौ पचास के अभाज्य गुणनखंड में पांच का अधिकतम घात लीजिए। क्या ये क्वेश्चन हम नहीं कराए हैं? क्या ये क्वेश्चन हम कराए हैं या नहीं, जल्दी से बताइए। ये क्वेश्चन हम कराए हैं या नहीं कराए हैं, जल्दी से बताइएगा आप लोग। तो ये क्वेश्चन हम कराए हैं, कुछ नहीं करना है, कभी भी अधिकतम घात निकालना है या घातांक, दोनों बतवा will be same same, ठीक है। बात वही है, इधर से कान पकड़िए या इधर से कान पकड़ लिए, पकड़ना तो कान ही है, इसलिए जो है घात कहे या घातांक कहे बात वही होता है। कुछ नहीं कीजिए, बासठ सौ पचास का आप एलसीएम निकाल लीजिए, बासठ सौ पचास का आप एलसीएम निकालिए, ठीक है। तो कैसे करिएगा, पांच का घातांक पूछ रहा है तो डायरेक्ट पांच से लगाइए, पांच एकम पांच में चला गया कितना एक, पांच दूनी दस, दो पांचम पच्चीस, जीरो, ठीक है। अब फिर क्या कीजिए, पांच से लगाइए तो पांच दूनी दस, दो पांचम पच्चीस, जीरो, फिर से लगाइए पाँच से पाँच पच्चीस, ज़ीरो। फिर से लगाइए पाँच से पाँच से पाँच दहम पचास, फिर से लगाइए पाँच से पाँच दूनी पचास, हो गया। तो इसमें आपसे पूछ रहा है कि पाँच का घातांक क्या होगा, तो पाँच एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार। तो इस चीज को हम डायरेक्ट लिख सकते हैं पाँच के पावर पाँच, लिख सकते हैं या नहीं? तो लिख सकते हैं। तो ये जो पावर में निकला है ये आपका क्या है, ये आपका क्या है, घातांक है। ये आपका क्या है, घातांक है। ऑप्शन बी के साथ जाइएगा, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, शानदार क्वेश्चन है, फटाक से आप लोग जवाब दे दीजिएगा तो फिर मजा आ जाएगा। अगला क्वेश्चन लेकर चलेंगे, ठीक है। कह रहा है ए और बी सह अभाज्य कहलाते हैं यदि मौसो ए बी बराबर होगा। अब सह अभाज्य क्या होता है, सह अभाज्य संख्या क्या होता है, क्या आप लोग बता सकते हैं? सह अभाज्य संख्याएं कहेगा सर सह अभाज्य संख्या क्या, सह अभाज्य का मतलब हुआ को प्राइम नंबर, ठीक है, बात वही हो गया, मतलब जिसका केवल गुणनखंड दो ही हो, ठीक है। या आप ये कह सकते हैं ये सह अभाज्य संख्या है, ये आपका अभाज्य संख्या ही होता है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आप लेते हैं फाइव, तो फाइव में आप लगाइएगा तो एक से भाग लगेगा या तो फाइव से लगेगा। आप लीजिएगा सेवन, सेवन में या तो एक से लगेगा या सेवन से ही लगेगा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि सह अभाज्य संख्या वैसी संख्या है जिसमें एक और स्वयं यानी खुद से संख्या से भाग लगता है, तो वो हमारा होता है सह अभाज्य संख्या, को प्राइम नंबर, ठीक है। तो उसका कह रहा है मौसो क्या होगा, अगर इसको हम अगर सह अभाज्य संख्या कहते हैं तो इसका मौसो यानी ए बी का मौसो क्या होगा। मान लीजिए कोई दो संख्या हम लेते हैं, जैसे पांच और सात क्या है आपका सह अभाज्य संख्या है। सीधी सी बात है, एक लाइन में याद रखना है। देखिए जिसका एच सी एफ एक निकलता है वो सह अभाज्य संख्या है, क्लियर। जिसका एच सी एफ एक निकलता है वो आपका क्या हो गया, सह अभाज्य संख्या। तो बस सह अभाज्य संख्या है तो इसका एच सी एफ एक ही होगा। आप निकालिए पांच और सात का एच सी एफ क्या होगा, एक होगा, तो ऑप्शन बी के साथ जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब एच सी एफ और एल सी एम बताइएगा, आप जितने स्टूडेंट देख रहे हैं किसको किसको आता है, किसको किसको नहीं आता है। अगर नहीं आता है तो कमेंट कीजिए, नहीं आता है वो कमेंट करेंगे, जिसको आता है अच्छी बात है। एलसीएम और एचसीएफ, हालांकि हमको पता है, जो हम इसे ऑफलाइन में जब पढ़ाते हैं तो हम वहां पर देखते हैं, और उसी तरह से आप भी हैं स्टूडेंट, ठीक है, तो सारा चीज पता चलता है। जो class 10th में स्टूडेंट है उसको सही से एचसीएफ एलसीएम नहीं आता है, हम देखे हैं, ऐसा नहीं है, हम ये नहीं कह रहे हैं या हम उन पर इस तरह से बोल रहे हैं, ये कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन नहीं आता है तो कहीं ना कहीं आप लोग थोड़ा मेहनत कम कर रहे हैं, ठीक है। अगर इस चीज़ को अभी तक आप लोग नहीं समझे हैं कि एचसीएफ क्या होता है, एलसीएम क्या होता है, भाग संख्या क्या है, अभाज्य संख्या क्या है, सम संख्या क्या है, विषम संख्या, जब हम संख्या के बारे में पढ़ रहे हैं वास्तविक संख्या है तो आपको पता होना चाहिए इसमें ये सारा चीज़ आना ही आना है, ठीक है। इसलिए आप लोग इस चीज़ को समझ लीजिए। आइए प्यार से समझते हैं क्वेश्चन नंबर 26। यह निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रसार शांत होगा। देखिए आ गया ना शांत वाला, इसमें भी हम अशांत बता देंगे। देखिए पहले हम समझते हैं शांत। शांत किसको कहते हैं? देखिए शांत कहते हैं जैसे कोई संख्या हम लेते हैं, मान लीजिए चार बट्टा दस, नहीं एक मिनट, तीन बट्टा दस लेते हैं, तीन बट्टा दस। देखिए ये कट रहा है नहीं, समझिएगा यहीं से स्टार्ट होता है, ये कट रहा है नहीं कट रहा है, तो नहीं कट रहा है तो नीचे वाला संख्या को देखना है। नीचे वाला संख्या में याद रखिएगा हमेशा इसमें दो से भाग लगना चाहिए, पांच से भाग लगना चाहिए, या केवल केवल दो और केवल पांच से, केवल पांच, केवल पांच, तो भी आपका क्या होगा, शांत होगा। इसके अलावा ये देखिए सबसे आसान तरीका समझा रहे हैं आपको, शांत और अशांत Objective में आना तय, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आप देखिए पिछले वर्ष का पूछा गया है, ठीक है, पूछा जाता है, यही सब तो Objective बनेगा। क्या बनेगा? शांत, केवल आपको यह समझना है केवल शांत, बाकी सब अशांत ही होगा। शांत में जो आपका ये हर होता है, ये ऊपर वाला आपका क्या है, ये आपका अंश हो गया, नीचे वाला आपका क्या हो गया, ये आपका हर हो गया, ठीक है। तो ये जो हर है आपका, ये दस क्या है, हर है, तो हर में दो से भाग लग जाए, पांच से भाग लग जाए तो भी शांत है, या अगर सिर्फ केवल केवल दो से लगता है तो भी शांत है, केवल पांच से लगता है तो भी शांत है, ठीक ना, समझ गए, तो शांत होगा। उसके अलावा अगर उसमें दो और पांच के अलावा किसी और संख्या से लग रहा है भाग, जैसे तीन सात, तो वो सारा का सारा क्या हो जाएगा, अशांत संख्या, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए हम लिख देते हैं यहाँ पर चार बट्टे सोलह, तो सोलह में ये देखिए, सोलह में ये देखिए, पहले ये बताइए शांत या अशांत, पहले तो ये कटेगा, इसको काट लीजिए, चार एकम चार, चार चौका सोलह, तो ये आपका हो गया एक बट्टा चार। अब देखिए चार में जो है ना, चार में जो है केवल जो है दो से ही भाग लगेगा, केवल दो से भाग लगे, तो क्या है ये, शांत या अशांत? ये शांत है, क्योंकि हम बताए हैं केवल दो भी चलता है, केवल पांच भी, और दो पांच दोनों से अगर एक साथ लग जाए तो भी शांत। इतना ही समझिए, बाकी सब का सब अशांत होता है, ठीक है। अब एग्जाम्पल लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए हम कहीं पर ले लेते हैं सात बट्टे पंद्रह। तो कहिएगा सर जी हर में पंद्रह है तो इस पंद्रह में देखिए तीन से भी लगता है, पांच से भी लगता है। हम क्या बताए थे, केवल पांच से लगना चाहिए, तो पांच से तक तो ठीक है, लेकिन इसमें तीन से भी लग रहा है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। तीन से लग रहा है तो पांच के अलावा किसी भी संख्या से लग रहा है, मतलब दूसरी संख्या से, तो आपका अशांत हो जाएगा। तो ये आपका क्या है, ये आपका अशांत है, ये आपका क्या है, अशांत है, याद रखिएगा, ठीक है। उम्मीद करते समझ गए होंगे। अब आइए आप अपने ऑप्शन पर। पहले तो नीचे वाला देखिए इक्कीस, इक्कीस में तीन से भाग लगता है, लगता है ना, तो ये आपका अशांत हो गया, क्योंकि अपने को क्या खोजना है, दो और पांच वाला। अठासी में, अठासी में दो से लगेगा, दो से लगेगा, और किससे लगेगा बताइए, ग्यारह से लगता है, तो ये भी आपका नहीं होगा, ठीक है। पचहत्तर में पांच से लगेगा और तीन से भी लगेगा, तो ये भी नहीं चलेगा, क्योंकि दो पांच आना चाहिए, उसके अलावा कुछ नहीं। सोलह सौ में देखिए, सोलह सौ में देखिए पांच से भी लगेगा भाग, ठीक है, इसमें पांच से भी लगेगा और इसमें दो से भी लगेगा, इसके अलावा और कोई संख्या नहीं है जो इसमें भाग लग जाएगा, ठीक है, कोई संख्या नहीं है जो इसको पूरा पूरा काट दे, देख सकते हैं आप, है कोई संख्या तो आप बताइए, ठीक है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल सही है, ये आपका शांत हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, मजेदार क्वेश्चन है। कह रहा है ग्यारह दशमलव दो तीन, ये ऊपर में बार ब्रैकेट है, ठीक है, ये ऊपर में रेकरिंग है इस तरह से, ठीक है, पांच छह चार पर रेकरिंग है। ये कह रहा है जो संख्या है ये कैसी संख्या है, एक पूर्णांक संख्या है, एक परिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है, इनमें से कोई नहीं। देखिए दोस्तों हम बता देते हैं, सबसे पहले रेकरिंग देखिए किस संख्या पर है, पांच छह चार पर। और रेकरिंग का मतलब मतलब क्या होता है पता है? देखिए इसका मतलब ये हुआ कि ग्यारह दशमलव दो तीन पाँच छः चार, फिर पाँच छः चार, फिर पाँच छः चार, फिर पाँच छः चार। तो ये जो संख्याएं हैं ये कौन ऐसी संख्या है जो बार बार रिपीट कर रही है? तो पाँच छः चार, पाँच छः चार, पाँच छः चार, पाँच छः चार। अब मान लीजिए तो आप अगर इतना बड़ा है तो कैसे लिखिएगा? इसके लिए एक तरीका है कि आप इस चीज को डायरेक्ट दो दशमलव दो तीन पाँच छः, अब इतना नहीं लिखना है, इसके बदले आपको ऊपर में बार ब्रैकेट लगाना है। क्या लगाना है? एक बार ब्रैकेट कहते हैं, इसको कहते हैं बार ब्रैकेट, ठीक है, याद रखिएगा। तो जिस संख्या पर यह बार ब्रैकेट आता है इसका मतलब है कि वो संख्या बार बार रिपीट कर रही है, दूसरी संख्या नहीं है, वही संख्या बार बार रिपीट कर रही है। और जब वही संख्या बार बार रिपीट करती है तो याद रखिएगा वो आपका होता है परिमेय संख्या। ऑप्शन बी के साथ जाइएगा। हाँ, यहीं पर अगर ये संख्या बदल जाता, अगर पाँच छः के बदले कुछ और संख्या फिर छः सात आठ आ जाता, फिर नौ दस ग्यारह आ जाता, इस तरह से आ जाता तो फिर आपका अपरमेय हो जाता। संख्या बदलना नहीं चाहिए, अगर सेम संख्या बार बार आ रहा है तो आपका परमेय होगा, संख्या बदल गया तो अपरमेय है, ठीक है। तो ऑप्शन बी के साथ जाइएगा, समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन आइए, लगभग अगला क्वेश्चन उसी टाइप का है, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, और कहिएगा सर कितना क्वेश्चन कराइएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग के हिसाब से ये लास्ट क्वेश्चन ही है, ठीक है। चलिए अगर आप लोग उब गए हैं पढ़ते पढ़ते, अट्ठाईस क्वेश्चन अगर कर लिए हैं तो कोई बात नहीं, अट्ठाईस तक हम छोड़ देंगे, ठीक है। कह रहा है दो दशमलव एक दो एक एक दो एक एक दो एक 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 दो। आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं, संख्या चेंज हो रही है यानी बदल रही है। ये नहीं है कि एक दो फिर एक दो एक दो रहता तो फिर बार ब्रैकेट लग जाता। अब मान लीजिए इससे आगे क्या हो जाएगा पता है, यहाँ पर देखिए पहले एक था एक बार, यहाँ दो बार, यहाँ तीन बार, यहाँ चार बार, अब की बार हो जाएगा एक दो तीन चार पांच बार, फिर दो, फिर आगे छह बार दो, तो चेंज हो रहा है। अगर चेंज होता है या वो अपरमेय होगा, ठीक है। क्या होगा, अपरमेय, और अपरमेय के साथ <coughs> जाइएगा आप लोग, ठीक है। बताइए जितना क्वेश्चन आपको बताए हैं इसमें कहीं पर डाउट, कहीं पर confusion? No doubt no confusion. क्या? नो डाउट नो कंफ्यूजन, ठीक है। अगर डाउट है, कहीं पर नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, क्या नहीं समझ रहे हैं, क्या आपको समझ में नहीं आ रहा है। बाकी अगर समझ गए तो बहुत अच्छी बात है। जितना भी क्वेश्चन बताए हैं अट्ठाईस क्वेश्चन, अट्ठाईस में अट्ठाईस आना चाहिए, अट्ठाईस में अट्ठाईस आना चाहिए। और बोर्ड का टारगेट क्या रहेगा, फिफ्टी बाय फिफ्टी, ठीक है। पचास में पचास लाना है, चैप्टर वाइज सारा क्वेश्चन करा देंगे, टेंशन नहीं लेना है। अब बताइए आप लोग को मजा आया या नहीं आया, ठीक है, मजा आया या नहीं आया आप लोग कमेंट करके बताइएगा, क्लियर। चलिए तो उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। जो स्टूडेंट नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे का जितना भी वीडियो है इसी तरह से आपके पास पहुंचता रहे। और दबा के इस वीडियो को चैनल सब्सक्राइब करिए ना करिए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दोस्तों में शेयर कर दीजिए, ठीक है। मेरा उद्देश्य है सभी स्टूडेंट को पढ़ाना समझाना, ठीक है। जैसे आप हैं उसी तरह से और भी आपके जो दोस्त हैं सब मेरे लिए इक्वल हैं, ठीक ना। तो आप शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब करिए ना करिए कोई दिक्कत नहीं है, अपने ग्रुप में शेयर कर दीजिए, तो लगेगा कि हाँ चलिए आप लोग कुछ मेहनत मेरे लिए कर रहे हैं। अगर आप लोगों के लिए हम कुछ कर रहे हैं तो आप भी मेरे लिए कुछ कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए लगे रहिए, मेहनत करिए। ये अट्ठाईस क्वेश्चन आप लोग एक बार पुनः फिर से आप लोग प्रैक्टिस करिएगा, देखिएगा आप कितना सही कर पाते हैं, ठीक ना। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में, एक नए एनर्जी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।